नमस्कार, आप देख रहे हैं लोकसभा चुनाव पर हमारा खास शो बैटल 2024 और मैं हूं आपके साथ परवीन। Rajasthan में लोकसभा चुनाव को लेकर सियासी रण सज चुका है। BJP की तरफ से पीएम मोदी और अमित शाह ने चुनाव प्रचार का आगाज कर दिया। BJP इस बार भी Rajasthan में Congress का सूपड़ा साफ करने के मंसूबे के साथ मैदान में डट चुकी है। उधर Congress गहलोत और पायलट गुटों की खटपट में उलझी है। वहीं BJP अपने किलों को और मजबूत कर रही है। राज्य में पहले और दूसरे चरण में 25 सीटों पर चुनाव होगा। 19 अप्रैल को पहले चरण में 12 सीटों पर, जबकि दूसरे चरण यानी 26 अप्रैल को 13 सीटों पर वोटिंग होगी। तो Rajasthan में गहलोत और पायलट फिर Congress को पहुंचाएंगे डेंट या फिर BJP करेगी कोई कमाल। क्या Rajasthan के हैं चुनावी समीकरण? इस पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव कुमार। आप दोनों का स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, आज Congress को वैसे भी बहुत झटके पे झटके लगे हैं। 24 घंटे में तीन नेताओं ने अलविदा कह दिया पार्टी को और कहा यह भी जा रहा है कि आने वाले वक्त में और इस्तीफे होंगे। लेकिन यहाँ पर गौरव वल्लभ का जिक्र जरूर करेंगे क्योंकि हम Rajasthan की बात कर रहे हैं, तो कैसे देखते हैं इसे?
देखिए, Rajasthan की जहां तक बात है, पिछले एक महीने से जो लास्ट खबर आई थी कोई बड़ी कि यह आपस में ही लड़ रहे हैं, पायलट और गहलोत चाह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा उसके जो है उम्मीदवार मैदान में उतरे। ग्राउंड सिचुएशन क्या है, सब एक दूसरे के, अभी Congress के अंदर ही बात मैं कर रहा हूं, के उम्मीदवारों को हराने में जुटे हुए हैं। पतझड़ की तरह Congress party के लीडर जो हैं Congress रूपी वृक्ष से गिरते हुए जा रहे हैं, टपकते हुए चले जा रहे हैं। आपने गौरव वल्लभ का नाम ले लिया तो गौरव वल्लभ तो Congress party के सबसे प्रखर प्रवक्ताओं में से थे और वो आर्थिक विषयों के बड़े जानकार माने जाते हैं। ये प्रोफेसर साहब हैं इकोनॉमिक्स के, और कहां से आए हैं? ये जमशेदपुर से आए हैं। और इनको हम लोगों ने देखा कि कम से कम 60-70 प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए Congress मुख्यालय से, और कम से कम 300-400 टेलीविजन डिबेट्स में तो देखा ही ये लोगों ने। और ये सब पिछले 5-7 सालों में जब भी कोई मुख्य विषय होता था, डीमोनेटाइजेशन हो या फिर अडानी के ऊपर अटैक करना हो या कुछ भी करना हो, Congress party हमेशा गौरव साहब को आगे करती थी। अचानक से फल टपक गया।
टूट के गिर गए, बिखर गए, चले गए। कारण वो करे वे दिशाहीन हो गई party, पथभ्रष्ट हो गई है, समझ में ही नहीं आ रहा है जाना कहां है और कौन सा रास्ता लेना है। अब Rajasthan पे आते हैं, इनको Rajasthan भेजा गया था। He was suppose to be a member of core team of Rahul Gandhi. Priyanka Vadra भी इनको बहुत मानती है, ऐसी खबर हमारे पास है। इनको Rajasthan भेजा गया, ये चुनाव लड़े, हार गए। और जो गौरव वल्लभ के आसपास के लोग हैं वो इस बात को कन्विंस हैं और वो भी कन्विंस्ड हैं कि वो तो जीत रहे थे, कांग्रेसियों ने ही हरा दिया। ये जो है दिल्ली से लाया हुआ उम्मीदवार है, इसको हरा दो। तो जब आप अपनी ही party के अंदर एक दूसरे को हराने में जुटे हुए हो तो आप जीतेंगे कैसे? दूसरी चीज जो सबसे बड़ी कमी है, ये 25 के 25 सीटें जाएगी BJP के झोली में, ये वहां के कांग्रेसी भी मान के बैठे हुए हैं। लेकिन अगर पिछले दो चुनावों में आपको सीटें नहीं आ रही हैं तो 5 साल आपने क्या किया? उस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए राहुल गांधी को वहां जाना चाहिए। कोई मुझे बता दे, ये इलेक्शन छोड़ दीजिए आप, असेंबली इलेक्शन छोड़ दीजिए, असेंबली इलेक्शन में हार के बाद ये कितनी बार Rajasthan गए? नहीं। मतलब ये तो बिल्कुल ही उस तरह का माइंडसेट है। अच्छा, Rajasthan वालों ने हरा दिया, मैं नहीं जाऊंगा, ऐसे राजनीति होती है। आपको अमेठी ने हरा दिया, आप अमेठी घूम के गए ही नहीं वापस। तो ये कई सारी चीजें एक साथ है Rajasthan में। वेरी सैडली बट यही हकीकत है कि वहां Congress party एक भी सीट जीतने के लायक नहीं बची है। और ये आपस में लड़ाई झगड़ा और दूसरा गांधी परिवार की कमी कि वो उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर, कर पाने में पूरी तरह से असक्षम है।
बिल्कुल। और राजीव जी, गांधी परिवार का जिक्र किया, गांधी परिवार खासतौर से सोनिया गांधी की बात करें, गहलोत ने सीधी सीधी चुनौती दी थी जब वो सत्ता पे काबिज थे, जब सीएम को लेकर यहाँ पर बात हो रही थी कि कौन Rajasthan का सीएम होगा, पूरा जो था देखा गया था किस तरह से पायलट और गहलोत गुट आपस में ही लड़ते। तो इस बार जब टिकट बंटवारा हुआ है तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि पायलट गुट की ज़्यादा चली है, यानी sachinpilot को इस बार प्रायोरिटी दी गई है। तो क्या सोनिया गांधी को जो चुनौती दी गई थी उसका खामियाजा गहलोत को भुगतना पड़ा?
देखिए, ये तो मीडिया में चलाई गई खबर है। अब अशोक गहलोत रिटायरमेंट करने वाले हैं, रिटायर करने वाले हैं। अब क्या किया जाए, sachinpilot की बात की जाए, sachinpilot के गुट को ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है, ये बात की जाए। अगर Rajasthan में पिछले एक महीनों में देखें तो कम से कम Congress के 600 नेताओं ने इस्तीफा देकर भारतीय जनता party में शामिल हुए हैं। एक दिन में कल ही Congress के 314 नेताओं ने इस्तीफा दे दिया अचानक से और भारतीय जनता party में शामिल हो गए। ये 314 जो संख्या है उसमें कई बड़े नेता हैं, पूर्व सांसद, यानी कि अभी पिछली बार से इस बार तक Congress को तो एक सांसद मिलने वाला नहीं है, तो उससे पहले के सांसद हैं, कुछ पूर्व एमएलए हैं, कुछ एमएलए हैं, और इन लोगों ने आरोप बड़ा गंभीर लगाया है। इन लोगों का कहना है कि Congress अब party बची ही नहीं, Congress party नहीं है, Congress एक gang बन के रह चुका है। एक तरफ जाते हैं तो ये गहलोत का gang, दूसरे तरफ पायलट का gang, ऊपर में चले तो सोनिया का gang, खड़गे का gang. अब ये gang के बीच हम लोग कहां ढुलमुल इधर उधर लुढ़कते रहेंगे। इससे बढ़िया है एक राजनीतिक party में राजनेता को होना चाहिए। तो हमने एक राजनीतिक party ढूंढ लिया और वो है भारतीय जनता party, जहां नीचे के कार्यकर्ताओं से भी प्रधानमंत्री डायरेक्ट बात करते हैं। ये छोटी मोटी बात नहीं है कि बूथ लेवल कार्यकर्ताओं से भी वो डायरेक्ट बात करते हैं, चाहे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से ही करें, लेकिन बात कर रहे हैं, उनकी मेहनत का असर दिख रहा है। ये बात उनसे कह रहे हैं कि आप ही हमारी ताकत हो। दूसरी तरफ राहुल गांधी जैसे नेता यहां पर बैठे हुए हैं। अगर आप Rajasthan में एक भी सीट की दावेदारी नहीं कर रहे, सोच नहीं रहे, जीत नहीं हो सकती है, आपने पिछली बार वहां पर सरकार चलाई हो, तो उसके बाद भी ये Congress के अंदर राहुल गांधी को, प्रियंका वाड्रा को, इन लोगों को तो जाना चाहिए। वहां के नेता क्या सोचे, Lok Sabha में हम जीत नहीं पाएंगे, विधानसभा में कुछ सीटें आती है तो राज्यसभा जाने का जो रास्ता तैयार होता है उसमें भी दिल्ली से बैठे हुए लोग निर्धारित कर लेते हैं। पिछली बार केसी वेणुगोपाल भी Rajasthan से राज्यसभा में गए, सोनिया गांधी को भी Rajasthan से राज्यसभा में भेज दिया गया। तो फिर Rajasthan के नेता जो Congress के हैं वो करेंगे क्या? इसीलिए Congress वहां कंफ्यूज ज्यादा है। sachinpilot या अशोक गहलोत, दोनों की टीम के लोग सोच रहे हैं कि अगर जीत भी गए एक दो सीट तो फिर हमें तो क्रेडिट मिलेगा नहीं। जैसे पिछली बार विधानसभा का चुनाव हुआ, sachinpilot उस समय प्रदेश अध्यक्ष थे, चुनाव जिताने में बड़ी भूमिका निभाई और उसके बाद मुख्यमंत्री कौन बन गया? अशोक गहलोत। तो ये क्रेडिट मिलेगा नहीं, तो फिर अभी Congress का विनाश इस स्टेट में होने दो, उसके बाद Congress नष्ट हो जाए तो फिर नए विकल्प की तलाश शुरू हो जाएगी।
तो डॉक्टर साहब, Congress को Congress ही हरा रही है और Congress में सिर्फ गांधी परिवार रह जाएगा party के नाम पर।
देखिए, गांधी परिवार की ही party है। आप अगर स्ट्रेटजी ढंग से आपने बनाई होती तो ये जो अभी भारतीय जनता party वहां पे एग्जिस्ट कर रही है, वहां पे एक बहुत बड़ा लूप होल था।
वहां के जो सबसे बड़ी लीडर है वसुंधरा राजे सिंधिया, उनका केंद्रीय लीडरशिप के साथ उतना अच्छा सिस्टम नहीं है, अदरवाइज वो मुख्यमंत्री बनती। मुख्य आप अगर एक तो आप खुद कमजोर हो, अब जब आप इतने कमजोर हो गए हो कि दुश्मन आपको कोई मौका भी देता है कि वहां क्रैक हो रहा है, बाकी राज्यों में इस तरह का क्रैक नहीं नजर आएगा। भारतीय जनता पार्टी में एक क्रैक जो नजर आया वो Rajasthan में नजर आया। That was your golden opportunity. तो जब अपॉर्चुनिटी आपको दिख रहा है, रास्ता आपको नजर आ रहा है, आप सो गए। आप सोएंगे तो यही हाल होगा। भाई राजनीति में जितने लोग एक्टिव हैं, जो लीडर्स होते हैं, उनका एक बेसिक फंडा आप समझ लीजिए। राजीव ने कहा बिल्कुल सही बात है, 500 लोग जो है Rajasthan में जो है वो चले आए इधर, वो कार्यकर्ता नहीं लीडर है, कोई ब्लॉक प्रमुख है, कोई कुछ है, कोई कुछ है। वो कब शिफ्ट होते हैं? वो शिफ्ट तब होते हैं जब उनको लगता है कि मैं एक एमएलए हूं, मैं इस पार्टी से लड़ूंगा तो मैं जीत जाऊंगा, और अगर इस पार्टी में रहा तो मैं हार जाऊंगा। अब ये तमाम कार्यकर्ताओं को भी लग रहा है कि भाई हार जाएंगे Congress में रहते हुए, यहां से हमारा कोई भविष्य नहीं है, हम वार्ड कमिश्नर भी नहीं जीत सकते, हम पंचायत नहीं जीत सकते, हम एमएलए नहीं बन सकते, हम एमपी नहीं बन सकते। तो कितने दिन तक लोग उसमें ध्यान देंगे? तो लोग जो है वो ट्रांसफर हो रहे हैं। और ये बड़ी विडंबना है कि भारतीय जनता पार्टी ने एक मौका दिया और Congress पार्टी ने उस मौके को यूटिलाइज नहीं किया। यही उलट भारतीय जनता पार्टी को इस तरह का मौका मिलता है, आप देखिए कैसे कैसे बवाल मच जाता है। चुनी हुई सरकार आपकी जो है अधर पे लटकी हुई हिमाचल में, क्यों? You gave them chance, आपने चांस दिया, BJP वाले लपक लेते हैं, आप सोए हुए रह जाते हैं, अपनी किस्मत को कोसते हैं और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो है वो कहते हैं कि भाई ये ऑपरेशन लोटस हो गया, ये हो गया, वो हो गया। तो ये बेकार की चीज़ें हैं। सौ बात की एक बात यही है कि Congress पार्टी अभी जिस हाल में है, इतनी कंफ्यूज्ड इतिहास में कभी नहीं रही जो राहुल गांधी के नेतृत्व में Congress पार्टी कंफ्यूज्ड हुई है।
इधर Rajasthan में राजीव जी, जिस तरह से अशोक गहलोत विधानसभा चुनाव हारे, उसके बाद देखते हैं उनकी सक्रियता बिल्कुल ना के बराबर है, एक तरह से हाशिए पर धकेल दिया गया है। लेकिन sachinpilot थोड़े एक्टिव नजर आ रहे हैं। उधर नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली का भी बयान आता है कि यहाँ पर इस बार Congress जो है वो कड़ा मुकाबला या कहें कि चुनौती दे रही है BJP को।
यही तो चुनौती दिख रही है। जिस पार्टी के नेता साथ देने के लिए तैयार नहीं है, कार्यकर्ताओं में जोश नहीं है। यही बात हिमाचल प्रदेश में प्रतिभा सिंह ने कहा था कि हम चुनाव क्यों लड़ें, हमने फीडबैक लिया तो हमारे कार्यकर्ता और कार्यकर्ताओं को इकट्ठा करने वाले नेता कह रहे हैं कि हमारी पार्टी के कार्यकर्ताओं में जोश नहीं है, या तो वो वोट के दिन जाएंगे ही नहीं, या जाएंगे भी तो Congress को नहीं भारतीय जनता पार्टी को वोट दे देंगे, तो चुनाव लड़ने से क्या फायदा। वही बात है Rajasthan में। अभी चुनाव प्रचार तेज गति से चल रहा है और Rajasthan में बहुत ज्यादा समय नहीं है, 26 अप्रैल तक पूरा चुनाव खत्म। लेकिन अभी के समय में Rajasthan में कितनी रैलियां ये बड़े नेताओं की हुई है जो दिल्ली में बैठकर यहां स्ट्रेटजी बना रहे हैं। वहां पर भी Rajasthan के अंदर कितने रैली ये गहलोत या पायलट कर रहे हैं। ये छोटे-मोटे सभाएं जो करते हैं वो तो पंचायत लेवल की सभाएं हो रही है। वहां, वहां से कितनी खबरें आ रही है कि आज ये जो चित्तौड़गढ़ में एक बड़ी रैली हुई जहां अशोक गहलोत और sachinpilot दोनों पहुंचे। ये तो बड़ी बात है कि आपके दोनों वहां के बड़े लीडर एक मंच पर नहीं आते और कहते हैं कि इस बार कड़ा मुकाबला होगा, भारतीय जनता पार्टी के साथ मुकाबला करेंगे। ये संभावना पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है और इसीलिए राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा भी वहां जाने से कतरा रहे कि कम से कम इतना इज्जत तो बचा लें कि Rajasthan में हमने चुनाव प्रचार नहीं किया, इसलिए वहां ऐसी स्थिति रही है। उन्हीं जगहों पर जाओ जहां एक दो सीट भी जीतने की संभावना हो। पूरी तरीके से हार का ठप्पा अपने सर पर मत ले लो। और यही वजह है कि Rajasthan में कुछ नहीं होने वाला। पीएम मोदी जा रहे हैं और राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे सब यहां पर बैठकर दिल्ली में चुनाव प्रचार कर रहे हैं, जहां पर इनकी कभी भी संभावना हो ही नहीं सकती है।
चलिए, Rajasthan पर इस सटीक विश्लेषण के लिए आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद।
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 तो Congress सरेंडर कर चुकी है, BJP Rajasthan में मिशन 25 पर काम कर रही है। इसके लिए शाह की रणनीति और मोदी का एक्शन प्लान दोनों तैयार। वहीं Congress अभी भी अंदरूनी कलह से जूझ रही है। शाह और मोदी राज्य के दौरे कर रहे हैं, तो वहीं Congress के स्टार प्रचारक अभी नींद से जागे ही नहीं हैं। अब देखना होगा कि Rajasthan में राहुल कब चुनाव प्रचार का आगाज करते हैं, जबकि पीएम मोदी चुनावी प्रचार का शंखनाद कर चुके हैं। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।